राधे राधे फ्रेंट्स जै ना ना दी तो आज ब्रत में बनाएंगे हम paper डोशा और मसाला डोशा ब्रत में खाया जाने वाला जो कि बहुत इजी तरीके से मैंने इसे बनाया है खाने मैं तो बहुत जादा टेश्टी था तो आईे बनाना सुरू करते हैं तो सबसे पहले मैंने एक कप समा के चावल और छोटी कटोरी मैंने साबुदाना ले लिया है लगबग 4-5 चम्मच साबुदाना है तो इसे हम एक मिक्सर जाल लेंगे उसमें हम इसे ग्राइंड कर लेंगे बहुत इजी तरह से ग्राइंड हो जाता है बिल्कुल बिना किसी त तो सबसे पहले साबुदाना डाल देंगे लगबग 4-5 चम्मच है और यहां पर एक कप समा के चावल तो इसे हम पीस लेंगे तो देखे कितना बढ़ियां पिसकत तयार हो गया है बहुत इजी तरीके से आटा जैसा बन जाता है दरदरासा अब इसे हम बड़े मिक्सर जार तो अब इसमें डालेंगे हम दैट तो मैंने जिस कटोरी से साबुदाना लिया था उसे से मैंने गuschपी दे ले ले लिए हैं के दही डालेंगे और स्वाध नुसहार नमक डालेंगे बाकि और कुछ भी डालने की जरूरत नहीं है थोड़ा सा इसमें पानी डालेंगे ताकि बढ़ियां से हमारा डोशे वाला पेस्ट बन जाए तो देखे पेस्ट बहुत ही बढ़ियां बनकर रेडी हो गया है थोड़ा जादा गाड़ा है तो थोड़ा सा पानी और इसे मिलाएंगे और एकदम दोशे दर्सा बैटर तयार कर लेंगे, थोड़ा सा पानी लगभग 2-3 चमज के करीब मैंने मिलाया हुआ है, तो यह परफेक्ट बनकर रेडी है, तो स्वाधनुसान नमक डालनेंगे, आप पीस्ते समय भी नमक डाल सकते हैं, बाद में भी डाल सकते हैं, बाकी औ पड़ भी बना सकते हो, तब भी बहुत ही बढ़िया बनेगा, लेकिन मैं इसे एक घंटे के लिए साइड में रख दूँगी, ताकि अच्छे से सेट हो जाए, तो थोड़ा सा पानी डाल देंगे, जो भी मिक्सर जार में पेश लगा हुआ था, उसमें थोड़ा सा पानी डाल की मैंने रख दिया है, अब चुलो आलू का मसाला बना लेते हैं, तो मैंने गैस पे कडाही रखे, उसमें एक चमच के करीब डाला तेल, डालेंगे इसमें जीरा डालेंगे, अगर आप जीरा नहीं खाते हैं ब्रत में, तो इसकिप कर दीजे, और यहां पे डालेंगे यह बारिक कटे हुई हरी मिर्च, उसके बार डालेंगे करी पत्ता और अद्रक डालेंगे कद्दू कस किया हुआ, इसे थोड़ा सा भूल लेंगे, जब तक इसमें अच्छी सी खुस्बू नहीं आ जाते हैं, इसको बहुत अच्छी तरीके से हम धीमी आज पे भूनेंगे यह बहुत ही टेश्टी आलू का मसाला बनता है, आप ब्रत में इस तरह से आलू का मसाला बना सकते हैं, सामभर तो बना नहीं सकते हैं, इसलिए आलू का मसाला और चत्नी मैंने बनाई है, बहुत ही टेश्टी चत्नी भी मैंने बनाया यहां पे, दोशी के साथ खाने के लि ब्रत में भी आलू पूरी के साथ खा सकते हैं, आलू की सबजी बना के पूरी सिंहारे की पूरी, या कट्चु के आटे की साबूद कई जब आप चीज साथ सकते हैं। इसे 20 कंद न भी किसके हैं। तो अभी लाइट चली गए थी थोड़ा कलर में दुकत थी तो लाइट आ गई है तो बहुत ही अच्छी तरह से दिख रहा है तो देखिए आलू के मसाले बन कर रेडी हो गए तिसे साइड में रख देते थोड़ा सा नमक डालेंगे और इसे मिक्स करेंगे देखिए आलू बहुत ही अच्छी तरह से बन कर रेडी हो गई है तो थोड़ी सी आलू हम प्लेट में निकाल लेंगे और थोड़ी सी आलू हम मैस करेंगे मसाले के लिए जो हम दोशा मसाला बनाएंगी न तो थोड़ी से आलू मैस कर लेंगे, थोड़ी से साइड में रख देंगे एक पेपर डोशा बनाएंगे, एक मसाला डोशा बनाएंगे तो इतनी आलू को मैंने निकाल लिया है, बाकी आलू को हम मैसर से मैस कर देंगे आपको अलग से बिल्कुल बनाने की जरूरत नहीं इसी तरह से आप मैस कर लेंगे तो आपका मसाला बनके रेडी हो जाएगा तो मैंने मैसर से मैस कर लिया बखी और कुछ भी बिना खिसी ताम जाम की हमारे मसाले तैयार हो गये है तो इसे साइड में रख देंगे हम तो है ना आलू का मसाला फटाफट से बनके रेडी हो गया है तो इसे भी हम साइड में रख देते हैं अब अपनी बहुत ही तेश्टी सी चटनी बना लेते हैं दोशे के साथ खाने के लिए तेहाँ पि मैंने हरी धनिया लिए जिसे मैं अच्छे से धुल लिया था उसके बार डालेंगे तीन से चार हरी मिर्ची बहुत तीकी नहीं है थोड़ा सा एक इंच अद्रक का टुकडा और दो से तीन चम्मस दही आप दही जरूर डालेगा बहुत टेश्टी चटनी बनती है थोड़े से मोंफले की दाने उसके चिलके बने उतार लिये थे अब इसमें डालेंगे स्वादर्सा नमक डालेंगे उसके बाद इसमें नीबु का रस डालेंगे अगर आप निबू का रस नहीं डालना चाहते तो मड़ डाले वैसे भी बहुत टेश्टी बनेगी अब इसे ग्राइंड कर लेते हैं तो चटनी मारी बनकर रेडी हो गई है डोशे के साथ खाने के लिए आप किसी भी पूरी पराटे के साथ कटलेट के साथ आप खा सकते हैं आप साबुदाने की कट्रिट बनाईए, बहुत ही टेस्टी उसके साथ भी लएगी, तो इस तरह से आप ब्रत की चट्नी बना सकते हो, तो इससे साइड में रख देंगे, चट्नी मारी बनकर रेडी हो गई है, तो अब हम दूशा बनाने की तैयारी करते हैं, इस चट्नी अच्छे से इसे ग्रिश कर देंगे, उसके बाद अपना बैटर डालेंगे, तो मैंने डाल वाली जो कल्शी होती नहीं, उसी को मैंने लिया है, दो कल्शी मैंने डाला है, और एक ही डारेक्शन में मैंने इसे चला दिया है, थोड़ा सा बड़ा ही डोसा बनाएंगे, डोस बहुत ही टेश्टी बनती है आपको मजा जाएगा बनाकर थोड़ा से देशी गी डाल देंगे और इसे धीमयाज पर पकने देंगे एक दम कुरकुरा सा ब्राउन होने तक इसे पकने देखे तो देखे हलका हलका सा कलर आ रहा है आपको दिखी रहा होगा तो नीचे के साइड बहुत अच्छे से कलर आ गया है तो सबसे पहले तुम्हें पेपर डोसा बनाके रेडी करूँगी उसके बाद एक मसाला डोसा बनाके आपको दिखाऊंगी तो आप देखी सकते हो कितना बढ़िया कुरकुरा एक डब बनकर रेडी हो गया है तो इस तरह से साइड में रख देंगे और दूसरा वीडोसा बनाएंगे मसाला डोसा तो थोड़ा समय ने तेल फिसे डाल दिया है और अच्छे से टीशू पेपर से इसे ग्रिश कर दिया है उसके बाद फिर से बैटर डालेंगे हमारी कल्ची एकदम गोली रहनी चाहिए जैसे डाल वाली कल्ची होती नहीं या तो अब कटूरी से भी इसे फेला सकते हैं मैंने सभी के लिए मसाला डोसा पेपर डोसा बनाया सभी को बहुत ज्यादा पसंद है मुझे बहुत अच्छा लगा जब कोई तारीप करता है तो बहुत ज्यादा अच्छा लगता है तो देखिए बहुत अच्छी तरह से भी गोल्डन ब्राउन हो चुका है तो उपर से दालेंगे आलू का मसाला आप इसमें मुंफली भी डाल सकते हैं पनीर का भी आप मसाला बना के तयार कर सकते हैं पर मैं यहां पर बच्चों के लिए बना रही हूं तो अलू का मसाला तो देखें मसाला डोसा भी तयार हो गया है तो अब इसी प्लेटिंग कर लेते हैं तो एक काटी की साथ खा सकते हैं कोड़ी सी मुंफली डाल के इंजॉय कर सकते हैं पेपर डोसे से उठा की सिखा सकते हैं उसके बाद रखेंगे मसाला डोसा पेपर डोसा तो फ्रेंड्स रेडी है हमारी मसाले डोसे पेपर डोसे और आलू का मसाला बहुत ही टेस्टी दही की चट्न हैं तो पेंट सेल को सब्सक्राइब कर दो